हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर मनोज कुमार सिंह स्वागत करता हूं आपका Manoj IAS YouTube channel में। और निश्चित रूप से मैं आपकी सफलता में चार चांद लगाने के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आया हूं और इसमें आप लोगों का सहयोग चाहिए। आप लोग हमारे साथ जुड़ें और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें। तो दोस्तों, बात करते हैं हम आज वैदिक सभ्यता का। जैसा कि आपको पता है, Manoj IAS आपके लिए अभ्यास प्रश्नों के साथ साथ ये श्रृंखला भी लाया है। तो आपको बता दें कि ये आज हम उसी कड़ी में सैंधव सभ्यता के बाद वैदिक संस्कृति की बात करते हैं। वैदिक का काल निर्धारण, वैदिक क्या है, आखिर इसको वैदिक काल क्यों कहा गया, इसे वैदिक काल क्यों कहा गया और इसका काल निर्धारण क्या है। वैदिक काल का काल निर्धारण, वैदिक काल वह काल है जिसमें निश्चित रूप से उन समस्त पहलुओं की चर्चा की जाती है जिसमें हम वेदों द्वारा स्रोत प्राप्त करते हैं, उसी को वैदिक सभ्यता कहा गया है। जैकोबी ने 4500 से 2500 ईसा पूर्व खगोल विज्ञान पर आधारित तथ्य के आधार पर यह मत माना कि वैदिक काल का समय 4500 ईसा पूर्व से लेकर 2500 ईसा पूर्व तक रहा होगा। आर के मुखर्जी की बात करें तो इन्होंने 2500 ईसा पूर्व माना। विंटरनिट्स ने तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व माना। जीसी पांडे ने 3000 ईसा पूर्व माना। बीजी तिलक बाल गंगाधर तिलक ने 6000 ईसा पूर्व माना। यह भी खगोल विज्ञान पर आधारित है। तो ये जो है आर्यों की मतलब आर्य सभ्यता या वैदिक सभ्यता के का समय निर्धारण रहा है। वैदिक ऋग्वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल क्या है, आखिर ऋग्वैदिक काल को हम वैदिक काल क्यों कहते हैं? पहले इसके जानने के लिए हम जानते हैं कि वैदिक काल इसे क्यों कहा गया। आपको बता दें तो ये ऋग्वैदिक काल दो भागों में बांटा गया। एक बांटा गया ऋग्वैदिक, पहला इसका था विभाजन ऋग्वैदिक, क्या था ऋग्वैदिक।
दूसरा था उत्तर वैदिक। दो काल था इसके, एक था ऋग्वैदिक, दूसरा था उत्तर वैदिक। ऋग्वैदिक में आधार ग्रंथ के रूप में हम ऋग्वेद का प्रयोग करते हैं, जबकि उत्तर वैदिक में हम अन्य ग्रंथों की सहायता से इस ग्रंथ के बारे में चर्चा करते हैं। पुरातात्विक स्रोतों की बात करें ऋग्वैदिक के, तो पुरातात्विक साक्ष्य ओसीपी गेरुवर्णी, गेरुवर्णी मृदभांड, गेरुवर्णी मृदभांड खुदाई के स्थलों से मिली कुछ सामग्री जैसे कि पंजाब के तीन स्थलों भगवानपुरा में तेरह कमरों वाला एक मकान का मिलना, ये पुरातात्विक साक्ष्य है इसका ऋग्वैदिक काल का। कसाइट अभिलेख 600 ईसा पूर्व, सोलह सौ ईसा पूर्व में, इसमें हित्ती और मित्तनी राजा के मध्य हुई संधि के साक्ष्य के रूप में इंद्र मित्र वरुण नासत्य का उल्लेख है, जो वैदिक देवता के रूप में प्रचलित हुए। और इसी अभिलेख को बोगज कोई अभिलेख भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बगज कोई अभिलेख भी कहा जाता है। साहित्यिक साक्ष्य के रूप में ऋग्वेद इसके दस मंडल हैं, जिसमें कुल एक हजार अट्ठाईस सूक्त, जिसमें दूसरा सबसे प्राचीन एवं दूसरे से सातवें तक प्राचीन मंडल है, जिसे गोत्र मंडल कहा जाता है। इसमें दूसरा सबसे प्राचीन है एवं दूसरे से सातवें तक प्राचीन मंडल है, जिसे गोत्र मंडल कहा जाता है। आर्यों का मूल स्थान, आर्यों का मूल स्थान, आर्य भारत के रहने वाले थे या भारत के बाहर इनका मूल स्थान था, इस संबंध में विद्वानों में मतभेद रहा है। इस संबंध में विद्वानों में क्या रहा है? मतभेद रहा है। और विद्वान इन समस्त बातों को जानने के लिए जिज्ञासु रहे हैं, तो इसी की चर्चा करते हैं हम। तो आर्यों का मूल स्थान यूरोप का मानने वाले हैं विलियम जोन्स, कहते हैं आर्य यूरोप के रहने वाले थे। हंगरी एवं डेन्यूब नदी के पास के रहने वाले बोला गया गाइल्स द्वारा। बैक्ट्रिया से, बैक्ट्रिया प्रदेश का इनको माना बीजी तिलक एवं रोड्स स्टीन ने। कश्मीर को, कश्मीर का माना लक्ष्मीधर कल्ल ने इन्हें कश्मीर का माना। रूस के स्टेपी मैदान नेहरिंग पिकानो पिंगट पिक, जर्मनी का इनको माना पेन का हर्ट। ध्रुव प्रदेश का आर्कटिक का माना तिलक ने। तिब्बत का इसको माना है दयानंद सरस्वती ने। मध्य एशिया का माना मैक्स मूलर ने। ब्रह्मर्षि प्रदेश का माना गंगानाथ झा ने।
देविका मुल्तान का मानने वाले हैं डी एम त्रिवेदी। पामीर के पठार का मानने वाले मेयर कीथ और ओल्डनबर्ग, ये जो है इस नाम से इसको जानते थे। आर्य कहीं से भी आए हों, आर्य कहीं से भी आए हों, जिस प्रदेश में वे निर्दिष्ट काल में मौजूद थे वहां विभिन्न चरणों में पहुंचे थे। वे कोई एक धार्मिक या नस्ली समुदाय नहीं बल्कि एक भाषा समुदाय के लोग थे, जिनका केंद्रीय स्थल ब्रह्मवत, ब्रह्मवर्त प्रदेश था। इनका विस्तार सतलज से यमुना नदी के बीच था। इनकी पूर्वी सीमा, इनकी पूर्वी सीमा तिब्बत और हिमाचल, पश्चिमी सीमा अफगानिस्तान तथा उत्तरी तुर्कमेनिस्तान और दक्षिणी सीमा अरावली थी। आर्यों का सबसे महत्वपूर्ण कबीला त्रित्सु वर्ग से भरत संबंध था, जिसने पुरुषणी रावी नदी के तट पर दस राजा युद्ध में विजय प्राप्त किया, जिसमें वशिष्ठ इसके पुरोहित थे। विश्वामित्र प्रतिद्वंदी सेना के पुरोहित थे। यद्यपि आरंभ में विश्वामित्र भी भरत कबीला के ही साथ थे। ऋग्वेद में पंचजन के रूप में आर्यों के पांच कबीलों की पहचान की गई है, जिनमें पुरु, इन्हें मृदवाच कहा गया है, कटुवाची कहा गया है, यदु, तुर्बस, बाद में इंद्र द्वारा लाए गए कबीले कहा जाना, अणु और द्रहु। इन पांचों के अलावा पांच अनार्य कबीलों की संयुक्त सेना दशराज्ञा युद्ध में शामिल थे। अनार्य कबीले थे अकिन्न, पक्थ्व, भलानस, विषाणी, विषाणीन, सिबी। भारत कबीले, भरत कबीले के नेता दिवोदास ने दशराज्ञ युद्ध के पूर्व संबर नामक दस सरदारों को हराया था, जिसमें पुरु राजा पुरुत्सा की मृत्यु हो गई थी। आर्यों के विजय के कारण, आर्यों के विजय के कारण क्या क्या थे? आर्य जो है विजय क्यों प्राप्त किए? आर्य जो है रथ घोड़ों का, का प्रयोग करते थे, बर्मन कवच धारण करते थे, श्रेष्ठ कांस्य उपकरण उनके पास थे, बट भाला और तलवार जैसे उपकरणों से ये जो है युद्ध करते थे। कवच का भी प्रयोग ये करते थे, कवच का भी प्रयोग ये कहते थे।
और इन्हीं के बदौलत आर्यों को पूर्वचरिष्णु दुर्ग गिराने वाला कहा गया है। इसीलिए इसी के बदौलत आर्य जो है पूर्वचरिष्णु दुर्ग गिराने वाला कहलाए। आर्यों का भौगोलिक ज्ञान की बात करें, आर्यों का भौगोलिक ज्ञान की बात करें तो आर्य जो है पूर्व में अफगानिस्तान, सतलज, यमुना, सप्त सैंधव और गंगा का उत्तरी भाग। सप्त सैंधव में सात नदियों का उल्लेख किया गया है। <coughs> कितनी नदियों का उल्लेख किया गया है? सात नदियों का उल्लेख किया गया है। ब्रह्मा ब्रह्मवर्त ऋग्वेद का कालीन केंद्रीय स्थल है। ब्रह्मवर्त जो है, ये ब्रह्मवर्त ऋग्वेद कालीन केंद्रीय स्थल के रूप में विद्यमान है। नदियों की बात करें तो सप्त सैंधव में मैक्समूलर के मुताबिक सिंधु पंजाब की पांच नदियां एवं सरस्वती थी, यही मत ज्यादातर संगत प्रतीत होता है। कुछ इतिहासकारों ने इनमें सरस्वती के स्थान पर कुंभा काबुल नदी को रखते हैं। ऋग्वेद में 40 कहीं कहीं 42 नदियों का उल्लेख है। नदी सूक्त में 19 नदियों नदियों का ही नाम दिया गया है। इनकी गणना गंगा से कुंभा तक की जाती है। प्राचीन काल की जो नदियां हैं, इन नदियों में कुंभा, इन नदियों में मुख्य रूप से जो है कौन कौन सी नदी हैं आपको बता दें। इन नदियों में मुख्य रूप से कुंभा जिसे काबुल कहा गया है, कुंभा, काबुल, कुरमू, कुर्रम, वितिस्ता, झेलम, सुतांद्री, सतलज, गोमती, गोमल अफगानिस्तान की मुख्य नदी है ये, सुवास, स्वात, अस्किनी, चेनाब, विपाशा, ब्यास नदी को विपाशा का यहाँ से इंद्र उषा को पराजित किया था। वितस्ता और सतुंद्री जो है प्रमुख नदियां रही हैं। और कुछ ये सेनानी और पुरोहित की चर्चा अगर की गई है इसमें तो आपको बता दें ये थे आपको मुख्य रूप से कौन थे ये सेनानी। समाज अगर देखा जाए तो सेनानी, महर्षि, क्षत्रिय, प्रतिहार, द्वारपाल, अच्छवास, गोभी कीर्तन, शिकार में राजा का सहायक होता था, पुरोहित, सुत, संगृहित्री, पालागल, युवराज, ग्रामीणी और भागयुद्ध कर संवाहक होते थे। इस तरह से ये जो है इसमें शामिल थे। और अब बात करते हैं हम लोग बैराज, बैराज विराट पुरुष मेघ यज्ञ हुआ था, स्वराज अश्वमेघ यज्ञ, सम्राट वाजपेयी यज्ञ कर सकता था। अगर हम बात करें कि कौन सा व्यक्ति कौन सा यज्ञ कर सकता था, तो वैराज्य जो है, यह जो है वैराज्य जो है इसे विराट कहते हैं, पुरुष मेघ यज्ञ होता था, इसमें पुरुष की बलि दी जाती थी। स्वराज, स्वराज अश्वमेघ यज्ञ, भोज्य भोजन, राज्य राजा एक राट राजसूय, सम्राट साम्राज्य, सम्राट वाजपेयी यज्ञ कराते थे। इसके अलावा इसके अलावा अपाय, इसके अलावा अपाय, दृश्यवती, चौगांग, सरयू, यमुना का तीन बार उल्लेख आया। गंगा का केवल एक बार चर्चा की गई है ऋग्वेद में, किंतु सबसे महत्वपूर्ण सिंधु नदी थी। लेकिन आपको बता दें कि ऋग्वेद में सबसे प्राचीन और महत्वपूर्ण नदी थी तो कौन थी? सिंधु नदी थी, जिसका उल्लेख सर्वाधिक बार किया गया है। सबसे पवित्र नदी सरस्वती नदी थी, जिसे नदी तमा कहा गया। सरस्वती नदी को नवी नदी तमा कहा गया है एवं इसे नदियों की माता कहा जाता है। इसे वाणी, प्रार्थना, कविता, बुद्धि तथा संगीत की प्रेरक नदी माना जाता है। मतलब सरस्वती नदी ही एक ऐसी नदी है जो जो है वाणी, प्रार्थना और कविता, बुद्धि तथा संगीत की प्रेरक नदी है। संभवतः इस नदी के तट पर मंत्रों की रचना की जाती थी। समुद्र, ऋग्वेद में चार समुद्री समुद्रों की चर्चा है। इसे शायद दक्षिणी क्षेत्र के राजस्थान के समुद्र से इनका परिचय तर्कसंगत प्रतीत होता है। समुद्री व्यापार की भी चर्चा है, यद्यप समुद्र से सामान्यतः विशाल जलराशि का ही तात्पर्य लगाया जाता है। पर्वत, आर्य, हिमवंत, हिमालय, मंजुवत जहाज से सोमरस का पौधा मिलता था। विशालतम आजीवक और सयानार।
सयार्नावत इसी नाम से समुद्र का भी उल्लेख है, एवं सुसोम पर्वत की जानकारी रखते थे। मरुस्थल, इसको मरुस्थल को कहा जाता था पारजन्य। बादल से ने बादल पारजान्य ने मरुस्थल को पार करने योग्य बना दिया, ऐसा उल्लेख आया है। कुल तीन मरुस्थलों का उल्लेख है। एक मरुस्थल परावत समुद्र के पार रहा होगा और शेष दो ही पह, की पहचान कठिन है। मरुस्थल के लिए ध्वन धन्व शब्द का उल्लेख मिलता है। मरुस्थल के लिए धन्व शब्द का उल्लेख मिलता है। ऋग्वैदिक समाज की अगर बात करें, ऋग्वैदिक समाज, ऋग्वैदिक समाज की चर्चा करें अगर, तो ऋग्वैदिक समाज आर्यों के द्वारा अनार्यों पर विजय पर आधारित था, जिसमें विजेताओं को दास, विजेताओं को दास एवं दस्यु से घृणा करते पाते हैं। आर्य गौरवर्ण के लोग थे और संभवतः दास इन्हीं समूहों के थे जो विभिन्न चरणों में आर्यों के आरंभिक चरण के लोग रहे होंगे, किंतु इनका कुछ हद तक अनार्यों से तालमेल हो गया था। अगस्त ऋषि को आर्य एवं अनार्यों के मध्य संबंध समन्वयकर्ता के रूप में जाना जाता है। आपको पता, अगस्त ऋषि एक ऐसे ऋषि थे जिनका काम था आर्य और अनार्यों के मध्य में तालमेल बैठवाना के रूप में जाना जाता है। आर्यों का आरंभिक जीवन कबीलाई था, जो कुल अथवा गृह, ग्राम, विष एवं जन और संभवतः राष्ट्र में विभाजित था। व्यवहारिक स्तर पर जन को जन जो कबीला का द्योतक है का महत्व सर्वाधिक रहा होगा, क्योंकि इसका उल्लेख सर्वाधिक बार 275 बार कबीला शब्द का उल्लेख हुआ है। 20 का 170 बार उल्लेख हुआ है। जनता का द्योतक माना जाता है। उत्पादन में आदिशेष के साथ ही योद्धा वर्ग, पुरोहित एवं अन्य विभाजन आरंभ हुआ। तात्पर्य है कि आर्थिक उत्पादन के साथ ही व्यक्तिगत संपत्ति की अवधारणा आरंभ होती है एवं लूट, जो कि ऋग्वैदिक काल में आय का स्वीकृत स्रोत था, पर नियंत्रण का कवायद आरंभ हुआ और इस तरह से वर्ण व्यवस्था की शुरुआत होती है। पुरुष सूक्त में पहली बार प्रजापति के विभिन्न अंगों से चार वर्णों, प्रजापति के विभिन्न वर्णों से अंगों से चार वर्णों, ब्राह्मण मुख से ब्राह्मण, राजन्य हाथ से, वैश्य उदर से एवं शूद्र पैर से निकाले जाने की उत्पत्ति का पता चलता है। ऋग्वेद काल में, ऋग्वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था में पदक्रम तो स्पष्ट था, पर यह व्यवस्था कर्म पर आधारित थी। विश्वामित्र जन्म से क्षत्रिय होते हुए भी कर्म से ब्राह्मण हो गए थे। आपको बता दें, इस युग में जो है वर्ण व्यवस्था थोड़ा सरल थी, क्योंकि विश्वामित्र क्षत्रिय थे लेकिन वो कार्य जो है ब्राह्मणों का करते थे। क्षत्रिय होते हुए ब्राह्मणों का कार्य करते थे। महर्षि भृगु के वंशजी द्वारा राज्य निर्माण की चर्चा की गई है। स्त्री पुरुष संबंध की बात करें, ऋग्वैदिक काल में स्त्री पुरुष संबंध, स्त्री पुरुष की वरीयता स्पष्ट थी, किंतु कालांतर में स्त्री की दशा में जो गिरावट पाते हैं वो बुराइयां समाज में नहीं थी। परिवार में मुखिया की स्पष्ट प्रधानता थी और पिता अपने संतान को सजा देने का अधिकार रखता था। पुत्री की तुलना में देवताओं से पुत्र की मांग की जाती थी। आपको बता दें, यह जो है मातृसत्तात्मक सत्ता थी और यहाँ पर पुरुष प्रधान समाज था, पितृसत्तात्मक सत्ता थी और पुरुष प्रधान समाज था। महिलाओं को अधिक महत्व दिया जाता था और स्त्रियों को कम। यही कारण है कि पुत्र की मांग, पुत्र के लिए यज्ञ किए जाने का उल्लेख है। ज्येष्ठाधिकार का ज्येष्ठाधिकार का सूत्र यहाँ स्पष्ट होने लगा है, क्योंकि संपत्ति के विभाजन में ज्येष्ठ पुत्र का बड़ा हिस्सा, ज्येष्ठ पुत्र बड़ा हिस्सा पाता था। स्त्रियों के विवाह की उम्र 16 से 17 वर्ष थी। स्पष्टतया बाल विवाह प्रचलित नहीं था, समाज में बाल विवाह प्रचलित नहीं था एवं स्त्रियों के विवाह के पूर्व से पूर्व पुरुष से मिलने की इजाजत थी। नियोग प्रथा से स्पष्ट है कि विधवा विवाह स्वीकृत था एवं सती प्रथा का संकेत नहीं मिलता है। सामान्यतः एक पतित्व एवं एक पत्नीत्व को ही बेहतर माना जाता। समाज में एक ही विवाह को सबसे अच्छा माना जाता था, कई विवाह नहीं होते थे। एक विवाह को बहुत अच्छा माना जाता था, कई विवाह नहीं होते थे।
कुछ अपवाद भी मिलते हैं, जैसे मरुत बंधु रादसी के पति थे, दोनों अश्वपति बंधु सूर्या के पति थे। स्त्रियों को उपनयन संस्कार का अधिकार था एवं कुछ विदुषी महिलाओं का नाम लिया जा सकता है। इनमें ऋषिका या ब्रह्मवादिनी कहा जाता था। इनको जो, जिन्हें जो है ऋषिका या ब्रह्मवादिनी कहा जाता है। ऐसी स्त्रियां जो उपनयन संस्कार करके पढ़ने की बात करती थी उन्हें ऋषिका या ब्रह्मवादिनी कहा जाता था। उदाहरण स्वरूप घोषा, अपाला, लोपामुद्रा, विस्वरा, सिकता, कच्छावृत्ति का नाम लिया जा सकता है। अमाजू, अमाजू का मतलब होता है वैसी स्त्रियां जो जीवन पर्यंत विवाह नहीं करती, उन स्त्रियों को वैदिक काल में अमाजू कहा जाता था। पिता की संपत्ति की हिस्सेदारी होती थी, जैसे कि अपाला। बीमारी की दशा में स्त्रियों के विवाह में दहेज देने का संकेत मिलता है, लेकिन यह प्रथा प्रचलित नहीं थी। घोषा की चर्म रोग होने के कारण विलंब से विवाह करना पड़ा था। स्त्रियां पति के साथ यज्ञ एवं उत्सव में भागीदारी करती थीं। देव समूह में भी उन्हें स्थान प्राप्त था, लेकिन पुरुषों की प्रधानता थी, पुरुष देवताओं की प्रधानता थी। राजनीतिक रूप से भी स्त्रियां सशक्त रही होंगी, क्योंकि वे वो सभा एवं समिति में भागीदारी करती थी। आपको बता दें, सामान्यतः ऋग्वैदिक समाज जो है, समाज में एक विवाह प्रचलित था, कई विवाह करने का कोई उल्लेख नहीं मिलता है। लेकिन आपको बता दें, सामान्य दशा में कई विवाह होने का उल्लेख मिलता है। सामान्य दशा में कई विवाह होते थे, क्योंकि कुछ ऐसे भी सामूहिक विवाह देखे जैसे बंधु समूह में एक विवाह से अधिक विवाह किए जाने का उल्लेख है। इस तरह से यहाँ का जो मुख्य रूप से व्यवस्थाएं थी। आपको बता दें, स्त्रियां पति के साथ यज्ञ एवं उत्सव में भाग लेती थी। स्त्रियां पति के साथ उत्सव में भाग करती थी। देव समूह में भी इन्हें स्थान प्राप्त था, लेकिन पुरुषों की प्रधानता थी। राजनीतिक रूप से स्त्रियां सशक्त रही होंगी, क्योंकि वे सभा एवं समिति में भागीदारी करती थी। ऋग्वेद में उल्लेख है कि क्षत्रिय राजा असंग ने अंगिरस ब्राह्मण की कन्या से विवाह किया, तो ये प्रतिलोम विवाह है। ऋषि काक्षीवान ने क्षत्रिय राजकुमारी से विवाह किया, यह अनुलोम विवाह है। इससे वर्णांतर विवाह स्पष्ट होता है। आपको बता दें, ऋग्वैदिक काल में वर्णांतर विवाह होते थे, मतलब एक वर्ण दूसरे वर्ण के साथ विवाह कर लेता था। किंतु आर्यों को दस्यु के आर्यों को दस्यु के साथ विवाह से मनाही थी। विवाह एक संस्कार था जो ऋग्वेद के विवाह सूक्त से स्पष्ट होता है। विवाह की संस्था को स्थापित करने का श्रेय दीर्घतमा ऋषि को दिया जाता है। भाई बहन के बीच विवाह नहीं हो सकता था, जिसके तहत यमी ने अपने भाई यम से विवाह का प्रस्ताव किया तो यम ने अस्वीकार कर दिया था। आपको बता दें भाई बहन का विवाह नहीं हो सकता था और जब यमी ने यम से विवाह करने का प्रस्ताव किया तो यम ने अस्वीकार कर दिया। वस्त्र एवं आभूषण। ऋग्वैदिक काल में वसन वस्त्र में अधिवास ऊपर शरीर का वस्त्र तथा वास निचले अंग का तथा उल्लेख मिलता है। अथर्व वेद में नीवी का उल्लेख मिलता है जो अंडरगारमेंट का अंडरगारमेंट के रूप में प्रयोग किया जाता था। ऊन, सूत एवं मृगचर्म का वस्त्र के साधन के रूप में प्रयोग होता था। ऊन का इस्तेमाल सर्वाधिक होता था। आभूषण की बात करें, आभूषण से संबद्ध शब्द निष्क, रुक्कम और प्रवर्त। पुरुष दाढ़ी बनाते थे, उस तरह के लिए छुर अथर्ववेद में मिलता है शब्द प्रयुक्त हुआ। एवं बालों का जुड़ा बनाते थे, स्त्रियों की चोटी, स्त्रियां चोटी बनाती थी। खान पान की बात करें, शाकाहार एवं मांसाहार दोनों तरह के भोजन आर्यों के काल में प्रचलित था। हरी एवं भुने हुए दाने, हरी सब्जियां एवं भुने हुए दाने का उल्लेख मिलता था। बैल, भेड़, बकरी की बलि के बाद मांस भक्षण पुरोहित सहित करते थे। अश्वमेघ यज्ञ के बाद घोड़े का मांस खाया जाता था। अश्वमेघ यज्ञ के बाद घोड़े का मांस खाया जाता था। एवं गाय को अघन्या कहा गया है, जिसका मांस भक्षण सामान्यतः निषिद्ध था। गाय की हत्या करने के लिए कठोर दंड का प्रावधान था, जैसा कि कभी-कभी मृत्युदंड तक का भी संकेत मिलता है। राम शरण शर्मा ने गोधन्य से ऐसे अतीत का अर्थ लगाया है जिसका स्वागत गौमांस से किया जाता था। किंतु आर्यों का प्रिय भोजन शाकाहार ही था। किंतु आर्यों का प्रिय भोजन शाकाहार था। आर्यों का प्रिय भोजन क्या था? शाकाहार था। वह भी दूध एवं इससे निर्मित वस्तुएं जैसे घृत, नवनीत, अमिच्छा, छाछ दही आदि रहा होगा। पेय के रूप में सोमरस एवं सुरा का प्रयोग होता था, जिसमें सोमरस जो मुंजवत पर्वत पर पाया जाता था, यज्ञ के अवसर पर पिया जाने वाला मादक द्रव्य पदार्थ था, जबकि सुरा सामान्य अवसरों पर प्रयुक्त होता था। मनोरंजन की बात करें तो आर्यों के मनोरंजन का मुख्य साधन संगीत, नृत्य, शिकार, पासा, जुआ, रथदौड़ आदि के माध्यम से जीवन की एक रास्ता समाप्त की जाती थी। ऋग्वेद में उषा का नर्तकी के रूप में वर्णन है। ऋग्वेद में ढोल, वीणा, करकरी, वासुरी, नाड़ी का उल्लेख है। ऋग्वेद के संवाद मंत्र के आधार पर इतिहासकार नाटक मंच की संभावना व्यक्त करते हैं। स्वास्थ्य व्याधि के लिए सामान्य रूप से यक्षम प्रयुक्त होता था। अश्वनी के दिव्य चिकित्सा, अश्वनियों, अश्वनी को दिव्य चिकित्सक माना जाता था। ऋग्वेद में ही संभवतः शल्य चिकित्सा भी अस्तित्व में आ चुकी थी। अतिघृति ऋग्वेद का एक बौद्धिक छंद जिसमें केवल एक ही मंत्र है, इसे जो है अतिघृत कहा जाता है। इसमें एक ही मंत्र का उल्लेख है। वैदिक धर्म, वैदिक धर्म की बात करें, ऋग वैदिक लोग पशु एवं संतान प्राप्ति के, के लिए एवं विपदा से संरक्षण के लिए अघन्या देवताओं की पूजा करते थे। इनका धर्म प्रवृत्ति परक था, जो बौद्ध, जो बौद्धों के निवृत्त मार्ग से अलग था, क्योंकि वैदिक लोग सांसारिक उन्नति को आवश्यक मानते थे एवं संसार को ही दुखमूलक मानने के बजाय सुखदा से प्रेरित होकर आरंभ, प्रारंभ से सामूहिक स्तर पर और बाद में व्यक्तिगत स्तर पर पूजा अर्चना करते थे। इन्होंने उपयोगितावादी दृष्टिकोण, दृष्टिकोण के तहत प्रकृति का मानवीकरण करते हुए उन्हें दैवीय गुणों से संपन्न कर दिया। यद्यप पशु पूजा के भी कुछ उदाहरण मिलते हैं। वैदिक देवगणों में महत्व के आधार पर देवताओं की स्तुति की गई है और किसी देवता की ज्यादा तो किसी की कम स्तुति की गई है, किंतु इनमें पद, पद सोपान की व्यवस्था नहीं थी। पुनः जीवन का रहस्य, सृष्टि का उदय तथा मृत्यु, मृत्युपरांत जीवन की परिकल्पना स्पष्ट है।
दौसा या जुपिटर। देवताओं की बात करें, ऋग्वेद में कौन-कौन से देवता मुख्य रूप से प्रचलित थे? तो दौस, दौस या जुपिटर आदि देवता थे। इनके बाद पृथ्वी पूजन आरंभ हुआ होगा, इसीलिए दोनों को संयुक्त रूप से धावा पृथ्वी के नाम से जाना जाता है। इसका मतलब आकाश और पृथ्वी होता है। इंद्र जियस, इंद्र को जियस कहा गया है, सबसे महत्वपूर्ण देवता थे जो वज्र के साथ संघर्ष करते वक्त आर्य सेना का नेतृत्व करते थे, इसीलिए इन्हें किला ध्वंसक या फिर किला के राजा के तौर पर पुरंदर कहा जाता था। वृत्ति नामक राक्षस का वध कर जल को मुक्त कराने के लिए इन्हें जल के देवता पुलुबी, अतसुजीत एवं पुरमिद नाम से पूजा जाता था। इस आर्य में, इस कार्य में विष्णु ने इनका सहयोग किया था। सरामा पवित्र कुतिया, इंद्र की गाय खोजने का पवित्र कुतिया, जिसका नाम सरामा जो है पवित्र कुतिया थी, इंद्र की गाय खोजने का श्रेय इसको दिया जाता है। इंद्र के, इंद्र के संबंधित, इंद्र के मुख्य संबंधित जो है देवता कौन से? दौस इनके पिता, अग्नि इनका भाई, मारुत इनके सहयोगी थे। इंद्र के कुछ और विभूषण थे, माधवा, माधव दानशील, इंद्र को माधव दानशील के रूप में कहा गया है, और सतक्रतु सौ गायों वाला, सोमपा सोम का पालन करने वाला, अग्नि इग्निस अग्नि देवता मनुष्य के बीच की अग्नि देवता एवं मनुष्य के बीच की कड़ी के रूप में पूजे जाते थे। इनका महत्व धूप दीप नैवेद्य को धुआँ के माध्यम से देवताओं तक पहुँचाने के लिए एक एवं लौकिक रूप से जंगलों की सफाई के लिए विशेष रूप से विशेष रूप से महत्वपूर्ण थे, विशेष रूप से पूजे गए। ये पृथ्वी, अग्नि, अंतरिक्ष में तड़ित एवं आकाश में सूर्य के रूप में पूजे गए। कहा जाता है कि इनका मूल स्थान स्वर्ग रहा था, जहां से मातरिश्वन नामक देवता ने उन्हें पृथ्वी पर लाया, जहां भृगु एवं अंगिरस ने उन्हें यज्ञ वेदी में स्थापित किया, जिस वजह से उन्हें ऋषियों को अर्थवन कहा गया। प्रत्येक गृह में प्रज्वलित होने की वजह से उन्हें अतिथि देव भी कहा जाता था, जिनका ऋग्वेद में 200 बार उल्लेख है। अग्नि ही मृतकों की पितृ एवं देवलोक में मृतकों के वाहक का कार्य करती थी। सवितु इनके मार्ग का निर्देशन और पूषण इनका संरक्षण करते थे। ऋग्वेद के पाँच सूक्तों में मृतक संस्कार का उल्लेख हुआ है। यद्यपि मृतकों को दफनाए जाने का भी उल्लेख मिलता है, किंतु दाह संस्कार की प्रधान रीति थी। अन्य नाम इनके हैं जाति, देवस्य, चर अचर का ज्ञाता, भवन चक्षु सर्वद्रष्टा, वरुण जल के देवता माने गए, वरुण को जल देवता माना गया है, अहुर मज्जा भी कहा गया है इनको। यद्यप इनका नामोल्लेख सिर्फ तीस बार हुआ, लेकिन इन्हें इंद्र के बाद का महत्वपूर्ण देवता माना जाता है, जो सर्वद्रष्टा एवं सर्वव्यापी थे। इन्हें पासा फेंककर रित की रक्षा करते हुए बताया गया है। नैतिक नियमों को संरक्षित करना होता था, ये जो है नैतिक नियमों को संरक्षित करते थे। सर्वद्रष्टा एवं सर्वव्यापी थे। इन्हें पासा फेंककर रित की रक्षा करते हुए नैतिक नियमों को संरक्षित करना होता था, जिस आधार पर वरुण को ऋतस्य गोपा कहा जाता है। इन्हें संतुष्ट करने के लिए यज्ञ एवं बलि ही काफी नहीं था, बल्कि इनके लिए नैतिक नियमों का पालन अनिवार्य होता था। वो ऋत का उल्लंघन करने वालों को सजा ही नहीं देते थे, वरन उन्हें आकाश, पृथ्वी और सूर्य का भी निर्माता माना जाता था। वायु इनका श्वास, सांस एवं इसीलिए इनको भाव प्रणव रूप में याद किया जाता है। इन्हें ऋग्वेद का सबसे उदात्त सूक्त कहा जाता है। वरुण ही सही माने में समान भ्रष्ट जीवन आचरण कभी नहीं करते थे। ऋत का पालन करने के लिए सभी जगह अपना गुप्तचर भेजते थे। वरुण के असुर, अरुण के असुर भी कहा जाता था, जो आश्वेता के देवता अहुरमज्जा के समान थे। मित्र या संकल्प, इन्हें प्रतिज्ञा का देवता माना जाता था, जिन्हें वरुण का मित्र एवं जल को उनका सहयोगी माना जाता था। सोम, इन्हीं सोम को हो ओमा कहा जाता था। सोम देवता को को ओमा कहा जाता, औषध एवं वनस्पति के देवता के रूप में जाना जाता था, जो स्वर्ग में बसते थे। इन्हें चंद्रमा से भी संबंधित जाना जाता था। सोमरस जो अमृत के समान माना जाता था, के समान ही सोम प्रफुल्लता एवं आनंद का देवता माना गया। चौदह सूक्तों में इनकी चर्चा की गई है। सूर्य या हेलियोस, ज्वालामय रथ पर सवार देवता सूर्य कहा गया है। प्रकाश सवितु भी सूर्य के ही एक रूप थे। गायत्री मंत्र इन्हें समर्पित है। इन्हें वेद मंत्रों में पवित्रतम माना जाता है। इन्हें सर्वदर्शी और स्पर्श कहा गया है। पूषण यह भी सूर्य देवता ही हैं, जो आकाश में विचरण करते हुए, भटकते हुए यात्रियों को मार्ग दिखाने का कार्य करते थे। कालांतर में पुरुष पूषण को शूद्र का देवता माना गया। अश्विन इन्हें नासत्य भी कहा जाता है। इनके कुछ विशिष्ट कार्य हैं। चिकित्सक, दुर्घटनाग्रस्त नाविकों की रक्षा, अपाहिजों को कृत्रिम पाव प्रदान करना, युवतियों के लिए वर खोजना, युवतियों के लिए वर की खोज करते थे। इन्हें या इन्होंने या च्यवन ऋषि, इन्होंने च्यवन ऋषि को यवन या जवान बना दिया था। यम या एडम, प्रथम मृत आत्मा, प्रथम मृत आत्मा जो कालांतर में मृत्युदेव बनकर मृत्युलोक के संरक्षक बन गए। रुद्र इन्हें झंझा आंधी का प्रतीक माना जाता था तथा इनका आह्वान महामारी एवं विनाश से बचने के लिए किया जाता था। ये जलोदर की बीमारी, जलोदर की बीमारी भी देते थे। इनका उदार पक्ष था कि ये आरोग्यकारी वनस्पतियों एवं औषधियों के संरक्षक थे और इनकी अनुकंपा से स्वास्थ्य लाभ होता था। इन्हें भीषक कहा गया है। विष्णु ये यज्ञ से संबद्ध एवं गौण देवता थे, जिन्हें तीन कदम में पूरी पृथ्वी को नाप लेने वाला कहा गया है। इसके साथ कुछ देवियां भी थीं जिनका महत्व व दर्जा पुरुष देवता से कम था, जैसे उषा, इसका रथ इंद्र, इसका रथ इंद्र न तोड़ कर पराजित किया एवं अपमानित किया था। अदिति देवताओं की माता को अदिति कहा गया है। निशा रात्रि, अरण्य, जंगल, इला आराधना की देवी, पूर्वमध्य उर्वरता की देवी और दिशान वनस्पति देवी। इसके अलावा।
इसके अलावा कुछ अर्थ देवता भी थे। विश्वेश्वरा, विश्वदे, विश्वे देवा, आर्यनम, संधि व विवाह के देवता, गंधर्व, संगीत संगीत के देवता, अप्सरा, उर्वशी, ऋभु, बौना देवता जो धातु कर्म से संबंध थे, त्वत्सर, वैदिक अग्नि देवता। इस तरह से वैदिक धर्म बहुदेववाद पर टिका था। आप बता दें, बौद्धिक वैदिक धर्म मुख्य रूप से बहुदेववाद पर टिका था, जिसमें 33 देवताओं की आराधना की जाती थी। इन्हें यास्क ने तीन प्रवर्गों में बांटा है। ध्रुवीय आन यानी आकाश देवता, ध्रुवीय यानी आकाश देवता, इसमें अश्विन, पुरुषण, दौस, विष्णु, छह, आदित्य, सूर्य, सवित, मित्र, आर्यन और दक्ष और अंश। अंतरिक्ष में रहते थे इंद्र, वरुण, रुद्र, मारुत, वायु, पर्जन्य, बादल, विश्वत, यम, अदिति आदि। पृथ्वी देवता अग्नि, सोम, वनस्पति, मातरस्विन, आप, सरस्वती, इला, भारती आदि। अंततः जंगल के देवता थे। अंतः जगत के देवता माने गए हैं। इनमें से कुछ देवता एकाधिकृत प्रवर्ग में स्थान पाते थे, जैसे पृथ्वी एवं पृष्ठ, पृथ्वी एवं अंतरिक्ष दोनों में, उषा एवं अग्नि पृथ्वी एवं अंतरिक्ष दोनों में रहते थे, वरुणा, यम और सवित अंतरिक्ष तथा आकाश दोनों में प्रवर्ग में शामिल थे। ऋग्वेद में एक ही स्थल पर उल्लिखित एक है कि सूर्य आकाश से, वात अंतरिक्ष से और अग्नि पृथ्वी से हमारी रक्षा करता है। इस आधार पर यास्क ने दावा किया है, इस आधार पर यास्क ने दावा किया है देवता केवल तीन थे, पृथ्वी पर अग्नि, अंतरिक्ष में वायु अथवा इंद्र एवं आकाश में सूर्य। इसके अलावा ऋग्वेद में एक जगह कहा गया है कि एकमन सत्यम विप्रा बहुदम बदांत। इस आधार पर कहा जाता है कि क्रमशः ऋग्वैदिक काल में ही एकेश्वरवाद का संकेत स्पष्ट होने लगा था। कालांतर में दयानंद सरस्वती ने दावा किया कि ऋग्वैदिक काल में एकेश्वरवाद ही था एवं पुरुष सूक्त में जिस प्रजापत की संकल्पना पाते हैं उसे ही उत्तर वैदिक काल में सृष्टि का स्रोत मान लिया गया है, जो भी वैदिक काल के आरंभिक चरण में यज्ञ की तुलना में प्रार्थना का ही विशेष महत्व था और यज्ञों में के मंत्रोच्चारण की की शक्ति की संकल्पना अभी तक विकसित नहीं हो पाई थी। ऋग्वेद में नास, नासदीय सूक्त में निर्गुण ब्रह्म के विस्तार का उल्लेख मिलता है। बाद में कबीर जैसे भक्त समाज सुधारकों ने इसको बढ़ाने का कार्य किया। अब दोस्तों अगली क्लास में हम लोग जो है ऋग वैदिक अर्थव्यवस्था की चर्चा करेंगे और संभवतः वह क्ला, उस क्लास में आपके पूरे के पूरे पाठ्यक्रम ऋग्वैदिक काल का समाप्त हो जाएगा। तो मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद दोस्तों।